हाय फ्रेंड्स, ये T V S X L hundred है, हैवी ड्यूटी। ये बाइक जो है बी एस सिक्स बाइक है, स्कूटर कहना चाहिए, बाइक तो है नहीं है, एफ आई, ठीक है, स्कूटर है ये। तो ऐसे इसमें दिक्कत क्या है मैं एक बार आपको दिखा दूं। ये इसका चेक इंजन लाइट है, check engine light, check engine light जो भी आप कहो, ठीक है। तो ऐसे जो है स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले मैं स्टार्ट करके दिखा दूं, ब्रेक लगा कर जो है, ठीक है, स्टार्ट हुई और ये बंद हो गई, ठीक है। फिर स्टार्ट करेंगे इसे, और ऐसे रेस करने में बाइक जो है ये मिसिंग कर रही है, फुल तरीके से जो है मिसिंग कर रही है। चेक इंजन भी लाइट जो है शो कर रहा है, चेक इंजन लाइट भी जा नहीं रहा है, ठीक है। और देखना ये जो है जैसे ही मैं थ्रोटल खींचूंगी खींचूंगा ये जो है बंद हो जा रही है, ठीक है, ये बंद हो चुकी है। तो ऐसे देखते हैं दोस्त हम सॉर्ट आउट कैसे कर रहे हैं। तो मैं देखते हैं इसे पहले ओ बी डी से स्कैन करेंगे क्या दिक्कत है स्कूटर में जो है, तो देखते हैं इसे, ठीक है। तो ये फॉल्ट कोड में जाना हमें, एक मिनट, फॉल्ट कोड कोड में जाना है और इसे जो है सर्च करना, ठीक है।
अब बोलो कसा हो तो कैसी से पूछ ले।
तो इसका ये सारा जो कवर होता है ये ऊपर का, ये सारा हम ओपन कर दिए हैं, ठीक है। और ओपन करें तो ये बाइक जो फ्यूल इंजेक्टर बाइक है, तो सबसे पहले करंट करंट स्पार्क प्लग में करंट प्रॉपर तरीके से आ रहा है। तो आपको फ्यूल इंजेक्टर बाइक देखने के लिए जो है सबसे पहले आपको इसका पेट्रोल टैंकी में जो है पेट्रोल देखना है आपको सबसे पहले, इसमें फ्यूल होना चाहिए, पेट्रोल होना चाहिए पर्याप्त मात्रा में, ठीक है। सबसे पहले मैं आज बता दे रहा हूँ कि यार आपके पास कोई भी फ्यूल इंजेक्टर बाइक आती है और आपके साथ ये होता है कि बाइक स्टार्ट हो रही, बंद हो रही है, मिसिंग कर रही है, कभी चल रही कभी बंद हो जा रही है, इंजन जो है बंद हो जा रहा है ना, तो उस समय जो है आपको सबसे पहले फ्यूल टंकी में पेट्रोल देखना है सबसे पहले। उसके बाद जो है फिर आपको जो है इसका फ्यूल जो मोटर लगा हुआ, फ्यूल मोटर जैसे कि इस इसमें जो है यहाँ पे लगा हुआ, उसके बाद जो है आपको फ्यूल मोटर देखकर जो है आपको fuel pump देखकर जो है फिर आपको आगे का काम करना है, ठीक है। तो हमारा स्कैनर जो है ये किसी पता नहीं ये आज जो है काम नहीं कर रहा है। ये यहाँ पे इसका दिया होता है स्कैनर यहाँ पे, तो यहाँ इस तरीके से मैं लगाया हूँ, पर मेरा फ़ोन में जो है ये आज जो है काम नहीं कर रहा है। तो ये मेरा आज जो है ऐसे विदाउट हम स्कैनर के चेक करेंगे दोस्त। पता नहीं अब मैं देखूंगा उसका जो ऐप्स होता है, टॉर्क टॉर्क का जो ऐप्स ऐप्स होता है, तो पता नहीं वो काम नहीं कर रहा है। तो देखते हैं इसमें जो है क्या दिक्कत है। तो इसमें जो मैं देख लिया हूँ, इसमें फ्यूल पेट्रोल जो है पर्याप्त मात्रा में है, ठीक है। यहाँ से ये इसका मेन पाइप है और ये बाइक में जो मैं बता रहा हूँ वो हर बाइक फ्यूल इंजेक्टर में वो स्टेप आपको जो है लेकर चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका ये fuel pump से जो है फ्यूल इंजेक्टर तक जो पाइप गया है, ये यहाँ पर इस, इस तरीके से इसे दबाकर जो है ओपन करना, ठीक है, सबसे पहले। और इसका जो है आपको फ्यूल प्रेशर चेक करना। सबसे पहले जो है हम आपको जो है फ्यूल का प्रेशर चेक करना है, इसमें कितना फ्यूल जो है किस प्रेशर में जो है हमारा इंजेक्टर तक जा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले आपके पास में फ्यूल का जो प्रेशर चेक करने वाला जो गेज है वो होना चाहिए, जो मीटर है वो होना चाहिए, ठीक है। तो मेरे पास से जो ये मैंने ये बनाया है अपने दुकान पे जो है ये चेक करने के लिए, आज ऐसे ऐसे जो है मैं इससे चेक करूँगा, ठीक है। और ये मैं जो बनाया हूँ ये हर बाइक में आप लगा सकते हैं और देसी जुगाड़ है कहना चाहिए ऐसे, ठीक है। ये ओपन सिरा है, ऐसे जो है हमें ये फ्यूल फ्यूल इंजेक्टर इंजेक्टर तक जो पाइप गया है fuel pump से, तो यहाँ से ऐसे आउट करना है और इस तरीके से ऐसे अंदर डाल देना, ठीक है। और ये दूसरा जो सिरा है, ये सिरा ऐसे जो है आपको ये fuel pump मैं यहाँ पे इस तरीके से कनेक्ट करना, ठीक है। ये हो गया लॉक, ठीक है। और ये आपका मीटर। अब इसका जो है हमें की ऑन करना पड़ेगा, ठीक। तो मैं की ऑन करूँगा तो मोटर चला, साउंड आ रहा है, मोटर चल रहा है, पर इसमें जो है किसी प्रकार का कोई कंप्रेसर नहीं दिखा रहा है। इसमें मैं जो है किसी प्रकार का कोई कंप्रेसर नहीं दिखा रहा है। जैसे कि मैं आपको सुना दूं, मोटर जो है चल रहा है, एक मिनट, तो फ्रेंड्स इसमें जो है हमारा किसी प्रकार का कोई शो नहीं कर रहा है, दस पॉइंट बीस पॉइंट कोई भी शो नहीं कर रहा है। तो ये हम अब ऐसे आउट करेंगे, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से ऐसे आउट करेंगे, ठीक है। और आउट करने के बाद जो है अब ऐसे ये पाइप जो है यहाँ से अलग करके जो है अब फिर से हमें जो है इसका की ऑन करना है। तो देख पा रहे हैं इसमें जो फ्यूल है वो इसमें कोई कंप्रेसर ही नहीं है, ठीक है, इसमें कोई प्रेशर ही नहीं है। तो ये गेज में भी नहीं बता रहा, ठीक है ये। तो देखते हैं इसका fuel pump जो हम ओपन करके देखते हैं इसे, इसका fuel pump जो ओपन ओपन करते हैं उसके बाद देखते हैं इसका प्रेशर बढ़ता है कि नहीं। और इसमें जो है पेट्रोल पर्याप्त मात्रा में है। एक बार आपको मैं दिखा दूं, इसका मेन पाइप खोलेंगे, थोड़ा हार्ड है, फर्स्ट टाइम खोल रहा है इस तरीके से देख पा रहे हैं, इसमें पूरा फ्यूल आ रहा है, ये प्रेशर से भी आ रहा है, टंकी से फुल फ्यूल है इसमें, ठीक है। ये सारा गिर चुका है यहाँ। अब देखते हैं इसे फ्यूल, इसका fuel pump ओपन करके। तो ये फ्यूल जो है टंकी से निकालना होगा, क्योंकि इसका जो फ्यूल पाइप है वो फ्यूल फिल्टर है, इसके चलते, ठीक है। ये तब इसमें जो है पेट्रोल भरा था इसकी टंकी में। fuel pump है ये बाहर मैं ओपन कर लिया हूँ, ठीक है। वैसे देखते हैं अब इसका कंप्रेसर चेक कर चेक करके जो है ये इनका है और ये आउट का है, जो हमारा प्रेशर से जो फ्यूल जाता है, ठीक है। ये लाइन प्रेशर से जो फ्यूल जाता है हमारा इंजेक्टर तक, ठीक है, ये लाइन है और ये हमारा इन है। इसमें यहाँ पे हल्का सा फिल्टर लगा हुआ, पेट्रोल का फिल्टर छोटा सा, और ये हमारा रिटर्न है, जो पेट्रोल जो है बचता है वो जो यहाँ से रिटर्न चला जाता है। यहाँ पे चेक चेक बॉल कहना चाहिए, यहाँ पे वॉल है, ठीक है। और ये इसका अलग से ये मोटर है, ये ये मोटर है। तो देखते हैं इसे ओपन करके जो है, ठीक है, देख पा रहे हैं ये। तो दोस्त मैं जो है इसका रेगुलेटर वाल जो है ओपन कर लिया हूँ, ठीक है। तो इसमें आप देख पा रहे हैं इसमें जो है डस्ट पार्टिकल ये सारा लगा हुआ है ये, ठीक है। और ये इस तरीके से फिटिंग होती है यहाँ पे इस तरीके से, और यहाँ पे हल्का सा यहाँ पे फिल्टर दिया हुआ है, ठीक है। और अंदर पे यहाँ पर भी फिल्टर है, और इसका जो ये मोटर है ये अलग से है, और ये यहाँ से चलता है ये, और यहाँ से इसका पेट्रोल हमारे यहाँ से जो है पेट्रोल इन होता है और आउट यहाँ से होता है। ये फ्यूल इंजेक्टर का जो पाइप है यहाँ पे फिटिंग होता है, ठीक है। और ये दूसरा हमारा रिटर्न वाला है। तो ये जो वाल है ये कुल मिला के ये जो हमारा प्रेशर को जो है ये कंट्रोल करके रखता है। जो हमारा fuel pump जो प्रेशर बना रहा है, जैसे हम कम रेस पे बाइक को जब चलाएंगे तो उस समय जो है हमारा fuel pump जो है इस लाइन में जो है ये फ्यूल फिल्टर का जो लाइन है इसमें जो है पेट्रोल का जो प्रेशर रहेगा वो बहुत ज़्यादा बन जाएगा, जिससे जो है पाइप फटने की चांस या फिर माइलेज में दिक्कत आएगी। तो उसके चलते उसके चलते जो है इसमें जो है ये चेक वाल लगाया जाता है, ठीक है, ताकि जो हमारा प्रेशर बन रहा है उसे ये कंट्रोल करके रख सके। और वापस जो है जब प्रेशर जो प्रेशर जो है ज़्यादा बन जाता है तो ये जो वाल जो है ये उठकर जो है इस लाइन से जो है हमारा फ्यूल जो है वापस टंकी में छोड़ देता है, ठीक है, जिससे जो है ये प्रेशर जो है एक लिमिट में बना रहे। इसके लिए जो है ये वाल लगाया गया गया है ना, ठीक भी आपका जो प्रेशर है, ठीक है, आप जब प्रेशर गेज से जो है प्रेशर चेक कर रहे हैं आप fuel pump का, तो प्रेशर हाई होता है या प्रेशर डाउन होता है, तो ठीक है, उस समय आपको जो है ये रेगुलेटर वाल को जो है एक बार चेक करना है। अगर बाइक फ्यूल इंजेक्टर बाइक है तो उस समय जो है आपको ये रेगुलेटर वाल जो है एक बार चेक कर लेना। इसका काम जो है जब ये ख़राब होगा तो उस टाइम जो है प्रेशर एक या तो हाई कर देगा या तो प्रेशर लो कर देगा, इसका काम ये होता है। तो आपको fuel pump पहले चेक करने से पहले जो है आपको रेगुलेटर वाल जो है आपको चेक करना है, ठीक है, आपको याद रहे, ठीक है दोस्त। अब ये मैं सारा कुछ ऐसे फिट कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ बाइक में वो जो समस्या थी वो जाती है कि नहीं, ठीक है। तो ये सारा मैं जो है क्लीन कर दिया हूँ, ठीक है। अब हम इसे जो है इसमें फिटिंग करते हैं, ठीक है। तो ये छोटा सा जो पाइप है, ये ये छोटा पाइप है, वो हमारा ये फिल्टर जो फिल्टर वाला है यहाँ पे फिटिंग होगा, ठीक है। तो ये अभी हम ऐसे ही चेक कर लेते हैं पहले। और दूसरा ये रिटर्न का है, ये लंबा है थोड़ा सा, ठीक है। तो ये ये रिटर्न वाला यहाँ पे फिट होगा, ठीक है। ये फिट कर लिए। अब ये इसका, अब इसमें करना क्या है, इससे हम जो है पेट्रोल निकाल लिए थे, ठीक है। तो इसमें हम पहले पेट्रोल डालेंगे, ठीक है। तो ये ढक्कन ओपन करूँगा मैं, तो ये पेट्रोल जो हम निकाले थे ऐसे हम यहाँ पे टंकी में वापस डाल देते हैं, ठीक है। फ्यूल नापने वाला जो गेज है वो लेना, ठीक है। तो यहाँ पे हमें जो है सबसे पहले इस तरीके से फिटिंग करना है और दूसरा जो सिरा है हमारा ये हमारा यहाँ पे फिट करना है, ठीक है। इस तरीके से ऐसे फिटिंग कर लेना। अभी तो इसका प्रेशर जो है बनने लगा है इसमें। ये जो है चार से पाँच छः बार जो है चाबी ऑन ऑफ करना होगा, की जो है ऑन ऑफ करना होगा, है ना, क्योंकि ये जो है यहाँ से सारा जो लाइन है वो भर जाए, ठीक है। तो इसमें ट्वेंटी प्रेशर बन चुका है। अब हम इस स्कूटर को जो है हम करेंगे स्टार्ट, ठीक है। अब स्टार्ट करके देखते हैं। तो स्कूटर हो चुकी है स्टार्ट और बंद भी नहीं हो रहा है और इसका प्रॉब्लम जो है सॉर्ट आउट हो गया जो इसमें दिक्कत थी। और इसका प्रेशर भी ट्वेंटी बन रहा है। ये बाइक के अकॉर्डिंग होगा, हमें ये पता नहीं है कि इसमें ट्वेंटी बनना चाहिए या थर्टी बनना चाहिए, ठीक है। इसका व्हील जो है चल रहा है और इसका प्रेशर ठीक है ट्वेंटी है। और जो हमने और आगे जो बाइक है उनमें देखा है तो उसमें जो है स्टार्ट होने पर जो है थर्टी आता है और चाबी जो है बंद करने पर जो है ट्वेंटी में उसका प्रेशर आ जाता है, ठीक है। तो इस बाइक में जो है छोटी बाइक है इसलिए जो है शायद इसका प्रेशर जो है ट्वेंटी ट्वेंटी होगा, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी प्लस जा रहा है, ठीक है। और ये जो है स्टार्ट है ये, और ये अब हम ऐसे जो है बंद करते हैं। और तो दोस्त हम जो है ये सारा फिट कर दिया हमें, अभी ये सारा पाइप जो है पूरा लगा दिए हैं बाइक में। और इसका स्कैनर जो है यहाँ पे है, ओ बी डी स्कैनर यहाँ पे ये डिक्की के अंदर जो है दिया हुआ है। पर आज हमें जो है हमारा स्कैनर भी साथ नहीं दिया, पता नहीं हमारा जो फ़ोन है मोबाइल है उसमें थोड़ा सा दिक्कत जा रहा था, उसमें जो है ओ बी डी कनेक्टर कनेक्ट जो है बता नहीं रहा था, जिसके चलते जो हमें दिक्कत हुई और हम मैनुअल ऐसे जो है इस बाइक को जो है सॉर्ट आउट किए हैं, ठीक है। तो इसका जो चेक इंजन लाइट है वो कुछ समय बाद जो है ये चला गया है, ठीक है। ये दिखा दूँ आपको, तो पहले ऐसे बंद करेंगे और ऐसे ऑन करूँगा मैं, ठीक है, कि जो है ऑन करेंगे, ठीक है। अब इसे स्टार्ट करेंगे स्टार्ट हो गई और इसका चेक इंजन लाइट जो है चला गया। ठीक है, ठीक है दोस्त, अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले नए जानकारी के साथ। भाई की गाड़ी है, लेके जाएंगे स्कूटर। ठीक है, फुल रेस हो रही है बाइक।